हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 8.2 से क्वेश्चन नंबर वन और टू सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, convert the given fractional numbers to percents. इस क्वेश्चन में हमें कुछ फ्रैक्शनल नंबर्स दिए गए हैं, हमें उन्हें परसेंट में कन्वर्ट करना है। ए पार्ट देखिए, हमें फ्रैक्शनल नंबर दिया है one upon eight. One upon eight को हमें परसेंट में कन्वर्ट करना है। तो देखिए, जब भी परसेंट में कन्वर्ट करना हो तो हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए, वन अपॉन एट को परसेंट में कन्वर्ट करने के लिए वन अपॉन एट को हम मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। अब देखिए, वन के अलावा एक ऐसा नंबर देखेंगे जिससे ये दोनों नंबर्स डिवाइड हो जाएं। तो देखिए, ये दोनों नंबर्स फोर से डिवाइड हो रहे हैं। फोर टू ज़ा एट, हंड्रेड को फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब वन को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करा क्या आया, ट्वेंटी फाइव, और अपॉन में क्या आया, टू। तो क्या आया, ट्वेंटी फाइव अपॉन टू। अब ट्वेंटी फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो देखिए आप रफ में डिवाइड करके देख लीजिए, ट्वेंटी फाइव को टू से डिवाइड करना है तो देखिए टू को टू से डिवाइड करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू में से टू माइनस करेंगे क्या आएगा, ज़ीरो। फिर फाइव आया यहाँ पे, फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो टू टू ज़ा फोर, फाइव में से फोर माइनस करेंगे क्या आएगा, वन। ठीक है, अब यहाँ पॉइंट लगा के एक ज़ीरो लिख लेंगे और यहाँ भी पॉइंट आ जाएगा। ठीक है, फिर ये ज़ीरो यहाँ पर आ जाएगी। अब टेन को टू से डिवाइड करेंगे तो देखिए टू फाइव ज़ा टेन, टेन में से टेन माइनस करेंगे क्या आएगा, ज़ीरो। ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव को टू से डिवाइड करने पे क्या आ रहा है, twelve point five, twelve point five percent. जो ये साइन है ये परसेंट का है, तो वन अपॉन एट को परसेंट में कन्वर्ट करने पे क्या आ रहा है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। अब बी पार्ट देखिए, बी पार्ट में हमें दिया गया है फाइव अपॉन फोर। अब इसे परसेंट में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, फाइव अपॉन फोर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो फाइव अपॉन फोर को मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम हंड्रेड से। अब देखिए फोर और हंड्रेड ये दोनों फोर से डिवाइड हो रहे हैं, फोर वन ज़ा फोर, हंड्रेड को फोर से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव। फाइव को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, one hundred twenty five percent. तो फाइव अपॉन फोर को परसेंट में कन्वर्ट करने पे क्या आएगा, one hundred twenty five percent. C part देखिए, दिया गया है थ्री अपॉन फोर्टी। अब थ्री अपॉन फोर्टी को हमें परसेंट्स में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, थ्री अपॉन फोर्टी को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, तो three upon forty into hundred. ठीक है, तो देखिए वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कैंसिल हो गई, फोर और टेन ये दोनों टू से डिवाइड हो रहे हैं, टू टू ज़ा फोर, टेन को टू से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, टू फाइव ज़ा टेन। ठीक है, अब थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और अपॉन में क्या आएगा, टू।
तो क्या आया? फिफ्टीन अपॉन टू ठीक है, अब फिफ्टीन के अपॉन में टू है, यानी अब फिफ्टीन को टू से डिवाइड करेंगे। तो देखिए रफ में डिवाइड करके देख लेंगे, फिफ्टीन को टू से डिवाइड करना है। तो देखिए टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन तो बड़ा हो रहा है फिफ्टीन से, तो कितने पे जाएगा? टू सेवन ज़ा फोर्टीन। ठीक है, फाइव में से फोर माइनस करेंगे क्या आएगा? वन, वन में से वन माइनस करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। फिर यहाँ पे पॉइंट लगाएंगे और एक ज़ीरो लिख लेंगे और यहाँ भी पॉइंट आ जाएगा। फिर ये ज़ीरो यहाँ आ जाएगा। अब टेन को टू से डिवाइड करेंगे तो देखिए कितने पे डिवाइड हो रहा है? टू फाइव ज़ा टेन, फाइव पे डिवाइड हो रहा है। टेन में से टेन माइनस करेंगे ज़ीरो आएगा। तो फिफ्टीन को टू से डिवाइड करने पे क्या आ रहा है? Seven point five, seven point five percent. तो थ्री अपॉन फोर्टी को परसेंट में कन्वर्ट करने पे सेवन पॉइंट फाइव परसेंट आएगा। अब डी पार्ट देखिए दिया गया है टू अपॉन सेवन। अब टू अपॉन सेवन को परसेंट्स में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे? टू अपॉन सेवन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो two upon seven into hundred. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर सेवन और हंड्रेड वन के अलावा एक ही नंबर से डिवाइड नहीं होते, ना ही टू और सेवन वन के अलावा एक ही नंबर से डिवाइड होते हैं। तो क्या करेंगे? टू को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आएगा? टू हंड्रेड और अपॉन में क्या आ जाएगा? सेवन। तो देखिए टू हंड्रेड के अपॉन में सेवन है, तो अब टू हंड्रेड को हम डिवाइड करेंगे सेवन से। तो देखिए रफ में डिवाइड करके देख लीजिए, टू हंड्रेड को सेवन से डिवाइड करना है। ठीक है, तो देखिए पहले ट्वेंटी को सेवन से डिवाइड करेंगे। ठीक है, देखिए सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होता है, ट्वेंटी वन तो ट्वेंटी से बड़ा हो रहा है, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन। ठीक है, अब देखिए ज़ीरो में से तो फोर माइनस नहीं होंगे, तो यहाँ से कैरी लेंगे, यहाँ टेन आ जाएगा और यहाँ पे वन रह जाएगा। तो टेन में से फोर माइनस करेंगे सिक्स, यहाँ वन रह गया था, वन में से वन माइनस करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। अब ये ज़ीरो यहाँ आ आ जाएगा। अब सिक्सटी को सेवन से डिवाइड करेंगे तो देखिए सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री होता है, सिक्सटी थ्री तो बड़ा हो रहा है सिक्सटी से, तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो एट पे जाएगा, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स। अब माइनस करेंगे, देखिए ज़ीरो में से तो सिक्स माइनस नहीं होंगे, तो हम यहाँ से कैरी लेंगे, इसे कैरी देगा, यहाँ टेन बन जाएगा और यहाँ फाइव रह जाएगा। टेन में से सिक्स माइनस करेंगे फोर, यहाँ फाइव रह गया, फाइव में से फाइव माइनस करेंगे तो ज़ीरो आ रहा है। ठीक है, अब देखिए इसे हम मिक्स्ड फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लेंगे। मिक्स्ड फ्रैक्शन की फॉर्म में कैसे लिखेंगे? Twenty eight and four upon seven. कैसे लिखेंगे? Twenty eight and four upon में सेवन। ठीक है, तो टू अपॉन सेवन को परसेंट में कन्वर्ट करने पे क्या आ रहा है? Twenty eight and four upon seven. ठीक है, अब सेकंड क्वेश्चन देखिए।
सेकंड क्वेश्चन है convert the given decimal fractions to percents. अब यहाँ पे देखिए हमें डेसिमल फ्रैक्शंस दिए गए हैं, हमें उन्हें परसेंट्स में कन्वर्ट करना है। तो ए पार्ट देखिए, ए पार्ट में हमें दिया गया है ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव। ठीक है, देखिए पॉइंट के बाद जो ये नंबर होते हैं इन्हें हम एक एक करके पढ़ते हैं, ऐसे नहीं पढ़ेंगे ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी फाइव, ये गलत होगा, इसे हम पढ़ेंगे ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव। ठीक है, अब देखिए ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव को हमें परसेंट में कन्वर्ट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम यहाँ से ये पॉइंट हटाएंगे। ठीक है, तो देखिए पॉइंट कैसे हटाएंगे, देखिए पीछे की तरफ से कितने डिजिट्स के बाद पॉइंट है, वन टू, टू डिजिट्स के बाद पॉइंट है, तो सिक्सटी फाइव के अपॉन में वन लिख के इस वन के साथ टू जीरोज़ आ जाएंगी, क्योंकि टू डिजिट्स के बाद पॉइंट है ना, तो वन लिख के टू जीरोज़ आएंगी। अगर थ्री डिजिट्स के बाद पॉइंट होता तो वन लिख के थ्री जीरोज़ आती। ठीक है, तो देखिए हमने यहाँ से पॉइंट हटा दिया। अब हमें परसेंट में बदलना है, तो देखिए जब भी परसेंट में बदलना हो तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, तो सिक्सटी फाइव अपॉन हंड्रेड को हम मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। अब ये दोनों हंड्रेड से डिवाइड हो रहे हैं, देखिए हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, सिक्सटी फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, सिक्सटी फाइव परसेंट। तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव को परसेंट में कन्वर्ट करने पे क्या आएगा, सिक्सटी फाइव परसेंट। अब बी पार्ट देखिए दिया गया है two point one, two point one को परसेंट में कन्वर्ट करना, तो पहले पॉइंट हटाएंगे। तो देखिए यहाँ पीछे की तरफ से वन डिजिट के बाद पॉइंट है, तो ट्वेंटी वन लिखेंगे और इसके अपॉन में क्या आ जाएगा, वन लिख के इसके साथ वन ज़ीरो आएगी, क्योंकि तो देखिए पीछे की तरफ से वन डिजिट के बाद पॉइंट था तो वन लिख के वन ज़ीरो आएगी, जितने डिजिट्स के बाद पॉइंट होगा ना उतनी ज़ीरो आएंगी। ठीक है, अब हमें परसेंट में बदलना है तो इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, अब देखिए वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कैंसिल हो जाएगी, ट्वेंटी वन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, टू हंड्रेड टेन परसेंट। तो टू पॉइंट वन को परसेंट में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आएगा, two hundred ten percent. C part देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू। ठीक है, अब इसे हमें परसेंट्स में कन्वर्ट करना है, तो सबसे पहले तो हम यहाँ से पॉइंट हटाएंगे। तो देखिए पीछे की तरफ से वन टू, टू डिजिट्स के बाद पॉइंट है, तो टू लिखेंगे। ठीक है, और इसके अपॉन में क्या आ जाएगा, वन लिख के कितने डिजिट्स के बाद पॉइंट है, टू डिजिट्स के बाद पॉइंट है ना, तो वन के साथ टू जीरोज़ आ जाएंगे। ठीक है, अब इसे हम परसेंट में बदल लेंगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, अब ये दोनों हंड्रेड से डिवाइड हो जाएंगे, हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, टू और साथ में परसेंट। तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू को परसेंट में जब बदलेंगे तो क्या आएगा, टू परसेंट।
अब डी पार्ट देखिए दिया गया है ट्वेल्व पॉइंट थ्री फाइव, ठीक है। अब इसे हमें परसेंट में बदलना है, तो सबसे पहले तो हम ये पॉइंट हटाएंगे, ठीक है। तो देखिए पीछे की तरफ से वन टू, टू डिजिट्स के बाद पॉइंट है, ठीक है। तो पहले तो हम ये लिख लेंगे one thousand two hundred thirty five, ठीक है। अब इसके अपॉन में क्या आएगा, देखिए पीछे की तरफ से टू डिजिट्स के बाद पॉइंट है ना, तो वन लिख के इसके साथ टू जीरोज़ आ जाएंगे, क्योंकि टू डिजिट्स के बाद पॉइंट था तो टू जीरोज़ आएंगी, ठीक है। अब परसेंट में कन्वर्ट करना है तो इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखिए दोनों हंड्रेड से डिवाइड हो रहे हैं, हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, इसे हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड। तो अब one thousand two hundred thirty five को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, one thousand two hundred thirty five ही आएगा। किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं वही नंबर आता है। तो क्या आया one thousand two hundred thirty five और इसके साथ क्या आ जाएगा, परसेंट। ये जो साइन है ना ये परसेंट का है। तो ट्वेल्व पॉइंट थ्री फाइव को परसेंट में कन्वर्ट करने पे क्या आएगा, one thousand two hundred thirty five percent. तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन और टू सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.